हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा कि SBI credit card अगर आपके पास है तो बहुत ही अच्छा चीज़ इनके में बताया गया है sbi credit card के ऐप में। तो सबसे मैं पहले आपको बता दूं कि दोस्तों अगर आप SBI card का ऐप यूज़ कर रहे हो, ठीक है, मोबाइल बैंकिंग यूज़ कर रहे हो, तो इसमें बहुत ही अच्छी फैसिलिटी क्या दी गई है। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ कि O T P, C C V, mobile number, bank से जुड़ी सारी निजी चीज़ों को आप किसी से भी शेयर ना करें, चाहे कोई कितना भी कोई पूछे, कॉलिंग पे पूछे, तो ये सब चीज़ें कभी भी किसी को मत बताना। ओ टी पी तो खास के खास करके मत बताना, और और फिर मोबाइल जो लिंक रहता है आपके बैंक में वो भी मत बताना दोस्तों, और आपका मेल आईडी कभी मत किसी को बताना। तो ये बहुत सारी ज़रूरी चीज़ें है दोस्तों। कोई भी आपको फ़ोन करे या किसी से आपने राय बात ले ली ऑनलाइन और वो चीज़ पूछ रहा है, तो ये चीज़ किसी से भी शेयर ना करे दोस्तों, ये बात ध्यान रखना। तो टॉपिक पे चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले जो SBICard का ऐप है, ठीक है, उसमें आप लोगों को क्या मिलता है। सबसे पहले आप यूज़र आईडी बना लीजिए फटाक से, और यूज़र आईडी बनाने के लिए आपको कार्ड नंबर लगता है और कार्ड डिटेल लगता है ये, और बर्थडे लगता है। फटाफट बना करके आप लॉगिन कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जब आप ओपन करते हो, आपका login आईडी साइन इन हो जाता है, तो आपको क्या करना है कि जब राइट राइट साइड में जो ऑप्शन रहता है उधर क्लिक कीजिए और वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा माय प्रोफाइल। अभी my profile में इतना मुझे ये चीज़ अच्छा लगता है कि इसमें आपका जो रजिस्टर्ड नंबर और मेल आईडी है वो सारा कुछ वहाँ पे फटाक से दिख जाता है। दोस्तों आप लोगों को मैं ये बता दूँ कि कभी भी किसी से मोबाइल नंबर और मेल आईडी शेयर ना करना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका मैनेज पिन में, अब मैनेज पिन में क्या होता है कि दोस्तों कभी भी आप पिन भूल जाते हो, कभी दिमाग में नहीं रहता है, और मैं आप लोगों को बता दूं कि हर एक से दो महीना तीन महीने में अपना पिन चेंज करते रहिए, ताकि दोस्तों आप ऑनलाइन फ्रॉड से बच सको। उसके बाद दोस्तों इंस्टेंट आप इसमें पिन चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों समझ लीजिए आप कोई कार्ड है आपके पास, आपका गुम हो गया है, फ्लॉस हो गया, तो आप तुरंत उसको ब्लॉक कर सकते हो। बहुत ही अच्छी सर्विस है। और दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि इसमें मुझे एक फैसिलिटी बहुत काम में आई है, वो भी पिन चेंज का। मैनेज पिन का मुझे कहीं कॉल will करना नहीं पड़ता, तुरंत के तुरंत मैं बदल देता हूँ। अक्सर क्या होता है कि अभी इतने सारे पिन हो गए ना, मोबाइल पिन कोड हो गया है, मोबाइल पासवर्ड हो गया है, एटीएम पासवर्ड, ये पासवर्ड हो पासवर्ड, दिमाग में रहते ही नहीं कितने सारे पासवर्ड है, तो बहुत ज़्यादा लोग पिन भूल जाते हैं। तो मुझे ये काम बहुत आता है, आ, मतलब मुझे काम बहुत आता है, तो इसलिए मुझे ये अच्छा लगता है एसबीआई का ये फंक्शन। उसके बाद दोस्तों कार्ड री इशू, समझ लीजिए आपका कार्ड ब्लॉक हो, ब्लॉक कर दिया आपने, फिर आपको नया चाहिए या फिर आपका कार्ड एक्सपायर होने वाला है, तो आप कंप्लेंट करके अगर आपका कार्ड लॉस हो गया तो कंप्लेंट करके आप री इशू करवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैनेज कार्ड। अब मैनेज कार्ड में मुझे बहुत ही अच्छी फैसिलिटी ये लगती है कि इसमें एक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का ऑप्शन आता है और फिर एक इंटरनेशनल, एक डोमेस्टिक यूजेस। अब इसमें होता क्या है दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से कोई चीज़ परचेस कर रहे हो, मोबाइल, किरा किराने के सामान या बहुत सारे सामान, अगर आपको नहीं करना है वो, ठीक है, ऑनलाइन चीज़ ही यूज़ नहीं करना आपको, तो फिर आप ऑनलाइन चीज़ों को ऑफ़ कर सकते हो, ठीक है दोस्तों, ऑफ़ ऑफ़ कर सकते हो। अगर आपको जब चाहिए तो ऑन करा सकते हो। इससे क्या होगा ना दोस्तों, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में जो फ्रॉड होते हैं ना आपके साथ, वो फ्रॉड बहुत कम होंगे, मतलब होने के चांसेस ही नहीं। जब आपको नहीं चाहिए तो डायरेक्टली ऑफ़ कर दो, उस चीज़ को ऑफ़ कर दो, उसे होएगा ही नहीं, लॉस ही नहीं होगा। और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन पे भी रोक लग जाती है दोस्तों। मैंने बहुत लोगों को देखा ना, कभी-कभी ना बहुत चीज़ें ना इंटरनेशनल फ्रॉड हो जाती है। इंटर लोग इंटर बाहर बाहर देशों से पता नहीं कैसे फ्रॉड कर लेते हैं। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि एस बी I चीज़ में इतना अच्छा फैसिलिटी दिया गया है कि आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को ऑफ़ कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। अभी बहुत सारे क्या है सब्सक्रिप्शन हम लोग ना इंटरनेशनल लेते हैं, तो कभी-कभी कोई बहुत ऐसी चीज़ें होती है ना दोस्तों, ऑटोमेटिक कट जाती है, ठीक है, ऑटोमेटिक कट जाती है, फिर हमको लगता है कि अरे यार ऑटोमेटिक कट गया, ये नहीं कटना चाहिए था। और बहुत चीज़ों को कैसा कंप्लेंट दे के उसको बंद करना पड़ता है, लेकिन कभी-कभी वो बंद चीज़ नहीं होते। तो इसमें एक फैसिलिटी दी गई कि आप इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन को ऑफ कर दिए ना, तो कोई भी इंटरनेशनल सब्सक्रिप्शन हो वो आप जब तक आप अलाउ नहीं करोगे तब तक वो नहीं एक्सेप्ट होगा। उसके बाद दोस्तों ऑनलाइन हो गया, इंटरनेशनल हो गया और पॉस। अभी समझ लीजिए कि आपको तीनों चीज़ बंद करना है तो आपके तीनों चीज़ बंद हो जाएंगे। आपको जब भी यूज़ करना है आप तभी ऑन कीजिए, यूज़ कर सकते हो। मुझे फैसिलिटी बहुत अच्छी लगी है। उसके बाद दोस्तों add on card. Add on card में क्या होता है कि आपके पास एक लिमिट, एक क्रेडिट कार्ड है, उसके दो कार्ड बना सकते हो, लेकिन लिमिट उसमें सेम रहेंगे। समझ लीजिए कि आप, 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 आप हो और आपके वाइफ को भी दूसरी कार्ड चाहिए, तो एड ऑन कार्ड बना करके दे देंगे, आप, आप भी यूज़ कर सकते हो, आपकी वाइफ भी यूज़ कर सकती है, लेकिन कार्ड आपके नाम पे ही होगा और बिल भी आपको पेमेंट करना पड़ेगा और लिमिट भी उतना ही रहेगा। समझ लीजिए कि दस पचास हज़ार जो भी रहेगा वो उतना ही लिमिट रहेगा। और दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कस्टमर केयर नंबर। अब कस्टमर केयर नंबर कहाँ होता है दोस्तों? कस्टमर केयर नंबर एटीएम के पीछे रहता है, सॉरी क्रेडिट कार्ड के पीछे रहता है, आप वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हो। और दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें कस्टमर केयर बहुत ज़्यादा लेट लगता है। एस बी I का कस्टमर केयर कभी-कभी बहुत ज़्यादा लेट लगता है, because दोस्तों इतने कस्टमर है ना एस बी I के कि बहुत लाइन बिजी हो जाता है कभी-कभी। तो कभी-कभी मैं भी कॉल करता तो बहुत ही गुस्सा आता है, क्योंकि पंद्रह बीस मिनट तीस मिनट खा लेता है मेरा, तो मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। लेकिन वैसे कभी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आया किसी तरीके का, सिर्फ एक दो बार प्रॉब्लम आया था मुझे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा क्या प्रॉब्लम आया था, लेकिन उतना रेयर प्रॉब्लम नहीं था, वो सॉल्व करके दे दिया था उन्होंने। और दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि अगर आपको लिमिट बढ़ाना है तो आपको रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा SBI bank का क्रेडिट कार्ड। कम से कम दो से तीन हज़ार रुपये हर महीना आप अपने अनुसार खर्च खर्च कीजिए। अभी कहाँ पे खर्च करना है SBI credit card, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि किराने आइटम में ही खर्च कीजिए दोस्तों। अपनी मतलब नेसेसरी चीज़ें खरीदो, मतलब किराने की होगी, दूध, ये सब में ख़रीदो। अगर आप महंगे महंगे सामान ख़रीदने लगोगे, महंगे महंगे जो अननेसेसरी वाले, अनवांटेड, अनयूज़फुल चीज़ें, वो सब मत खरीदेंगे। क्योंकि दोस्तों क्रेडिट कार्ड के क्रेडिट कार्ड के बारे में आप तो जानते हो, अगर आपने टाइम पे पैसा नहीं भरा तो आपको फ़ाइन लग सकता है, इंटरेस्ट लग जाता है। तो थोड़ा यार समझ बूझ के आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और बाकी की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।